मौ मैं इतना तो जानती हूँ, वो सीधी तरीके से कुछ नहीं समझेगा, उसे दूसरे तरीके से समझाना होगा, कि बबली से दूर रहने में उसकी भलाई है परी को आएगा दिलजीत पर गुसा यहां पर दिलजीत बुरी नजर डाली रहा था पहले भी बबली पर देखा भी था परी ने लेकिन यहां पर तो आप बहुत ही बड़ा कांड करने वाला है वो ना बबली के कुछ ड्रिंग्स में नशे की दिवाई मिला देगा और एकदम भई वो बियोश्ची होने लगेगी और यहां पर पीछे पीछे ना उसके रूम में आने लगेगा अब जैसे पीछे रूम में आएगा ना यहां पर परी भी आजाएगी और परी उसको पकड़ लेगी अब दिलजीत पही जो करने वाला था वो तो नहीं कर पाएगा यहां पर बबली की इजद भी बच जाएगी लेकिन यहां पर भई उसको करेगी एक्सपोज अब नीती क्या करेगी तुम आने वाले एपिसोड में देखेगी क्योंकि दिलजीत तो भई नीती के ही ग्रूप में है लेकिन यहां पर ना सब लोगों को पता नहीं था कि दिलजीत के दिमाग में बबली को लेकर ऐसा कुछ है अभी तक सब को लग रहा था कि नहीं वो तो बहन मानता है लेकिन अब यह जब सारी चीज़ें आहेंगी तो यहां पर अब वो एक्सपोज होगा और पता लगेगा क्या सच है और यहां परी उसको छोडने वाली नहीं है परी तो भई उससे बदला लेगी और यहां पर हम प्रोमो में देख भी रहे ना किस तरीके से राजीव बोलता है परी क्योंकि तुम परी हो तो बोलता है कि नह जादी मुबारक और आपने तो एक साल वेड भी नी किया अपनी वाइफ के मरने का आपने पहले से शादी आनाउंस कर दी तो थोड़ा राजीव को अटपटा तो लगता है लेकिन वो बोलता है कि नीती ने अनाउंस किया था और नीती ने मेरे से बिना पूछे सारी चीज़ झाल झाल झाल